केस किया था उसमें मेरा नाम लिया था उनकी ये चाल थी बच्छा आमारी गोद में दे दे कोई बाद नूप पारेंगे जब वो पैदा उगया ना तो अपने सास लेके आया है अरे क्या पता इससे भी बुरा हो जाए उसके साथ मेरे से भी कोई बहुत बड़ी है मिल जाए उसको पैसो से जिन्दी की चल देओ पैसो तो आर रंडी के पास भी होता है परिज़त थोड़ी नहोती है पैसो से नमस्कार मैं हूँ अजब आरद्वाज और आप इसम ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं सोनी पजीले का जो गाउं फरमाना है वहाँ का मुदा लगातार मीडिया सोसल मीडिया में वायर लोने लग रहा है की डेड़ महेने के मासूम बेटे को छोड़ करके डाई साल की बेटी को छोड़ करके उसकी माँ गर से दो पैरे में चली जाती है तो इस वक्त परवीन हमारे साथ मोजूद है परवीन की ही वो पतनी है खरखोदा थाने में दोनों के दोनों पार्टियां मुलाए गई थी वो पूरा मामला भी वो आपके सामने है कल देर साम एक लड़के का फोन आता मेरे पास में और आरोप लगाता है वो प्रवीन के उपर की प्रवीन ऐसा लड़का है प्रवीन वैसा लड़का है देखो जिस भी प्रिवार के उपर जब संकट के बादल ठाते हैं इसके प्रिवार के उपर अभी फिलाल दुखों का पहर दूटा है तो कहने वाले कई जो परतिकिरिया होती है कोई अच्छा बताएगा कोई बुरा बताएगा कोई जान न पहचान मैं तेरा महमान बहुत सारे लोग ऐसे भी इनकी लाइफ में आएंगे जो ये उसको जानता नहीं है लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे आएंगे जो इसकी बुराई भी करेंगे कुछ लग ऐसे आएंगे जो इसको नहीं जानते हैं फिर वो इसकी अच्छाई भी करेंगे यानि कि अलग अलग लोगों की जो परतिकिरिया है निकल करके सामने आने लग रही है लेकिन फिलाल सबसे बड़ी बात यही लोग कह रहे हैं कुमेंट वोक्स में कि उसे डेड़ महिने के बेटे को छोड़ करके उस माने नहीं जाना था यदि जाना था तो उस बेटे को साथ में लेकर के जाना था एक मा की ममता को लेकर के सभी लोग कुमेंट करें हैं सबसे पहले दो प्रवीन भाई राम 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 भाई सारे वाई एक साथी का एक लड़िके का फोन आ था वो कह रहा था कि आप उससे यह जब भी मिले प्रवीन से तो यह परसन जरूर पूछना ठीक है भाई मैं पूछ लेता हूं है तो आला कि आपके काफी नेगेटिव बोल रहा है फिर भी जो है जो सचाई आपने परवीन वह बतानी कि रहें ठीक है नहीं बिल्कुल उसने काफ़ से पहले का वो कहता था कि प्रवीन तो अपने माबाप की पिटाई करता है इस बात में कि इस ताई है जो वह कह रहा है को मेरे माबाप से जागे पूछ लो मैं मेरे माबाप से जागे पूछ लो पडोस में पूछ लो पिटाई करता हूं तो पिटाई करता होता तो मेरे माबाप मेरे साथ होते बिलकुल भी नहीं होते देखे लो भाई यह सही बात है यह इसकी यदि अपने माबाप की पिटाई करता तो या आज इसके माबाप इसके साथ खड़े नहीं होते दूसरी बात वो कह रहा था कि आप जब निरेला रहते थे तो किराय का मकान था दो कमरे थे चाहिए। इस बात में कितनी सचा इस बात कैसे आपकी पतनी परेसानों गई थी नई बिलकुल नहीं यह बात मेरी पतनी बता देगी और मीरे फ्रेंड आ जाते थे मैं तो क्या आल सन हो पूछने आज जाते थे उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना कभी मेरी वाइप ने बोला कोई दिक्कत है मेरे को अगर कभी मेरी वाइप को कोई दिक्कत होई हो तो मेरे को पताती नहीं तेरे फ्रेंड ऐसे हैं कोई मेरा फ्रेंड गलत है पेली बाट मैं गलत इसल फ्रएंड को अपने यूज भी नहीं करता है ॹप्ता इ治ा जो इए निये को और एप गर पर जाएंगे प्रॉद फिसी आद्मी डॉर आता है और वह एक काम और मेसाथ जा मैं रहता था वा चलो वे खुदी बता देंगे बिलकुल अज़ा प्रवीन एक भी आरूप लगा था कि आप सटा कहलते थे आप कहते थे कि मसाधी के पहले ही सटा कहलता था उसने कहा कि अभी जो फिलाल का जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें भी आप ने सटा खेल था वो कहा रहा है अगर वो कहरा है खेल आ हूं तो कोल डिटेल निकालो मेरी फॉन की इससे बड़ी बात मैं क्या कहूंगा बात को मैं तो अपना परूप दे सकता हूं làm एक निकालो जिसके पास खेला हूं उसको बूला लो इससे बड़ी बात क्या कह सकता हूं आपने सामने बैठ जाए परूप तो तभी होगा ऐसे तो मैं भी कह दूँ मैं भी फोन करके कह दूँ अक उसकी वाइप ऐसे है फलाना डिकड़ा ऐसे है कहने से कुछ नहीं होता जब आग आएगा ना तब पता चलता है पता है आपको कि कर बसा ले वो कम से कम खुद की अरेंज मैरीज हुई थी उसकी जो वाइप यह बोल दे है का आपका लड़का मेरे साथ आज तक लेटा भी नहीं है वह वाइप छोड़के उसको चलीगी दूसरी उसने कोट मैरीज की की थी वह भी छोड़के चलीगी दो दो वाइप जब है तो क्या कारण होता है लड़के की कमी होती है लड़की की कमी होती है यह तो मैंने एक ही वह कर रखा है कोई मेरे बारे में बता दो मैं किसी की लड़की के साथ हूं अगर वो यह बात कह रहा है तो कोई मेरे को यह तो बता देक मैं किस लड़की के साथ हूं या मेरे मेझा वी देना हुसे ए पिन जाती है यह तोड़ी नहीं संभानी है ब्ड़ाय द्रणक दे रहा हुई से अले ज्युन absolute की जिसका देना उसका देऊंगा जो मेरे से पहले हो लिया ठीक है देना है अगर मैं मना कर दूँआ तो ले लेंगे जब अरजस्तिया के यह बता हो मेरे को मेरी नियत देने की होंगे मैं अपने आप दे दूआ या वो मेरी वाइप को तंक करते हो या मेरे घरवाडों को तंक कर जी यह पारण नहीं हो सकता कि आपकी पतनी को पता भी है कि आप इतनी समस्याओं से भी जूज रहे हैं ये भी तो और नहीं हो सकता कि वह तो इसको चुड़े चली तक यह कोई कारण नहीं है आपको की चार को विस्वास है यह कोई कारण नहीं क्योंकि मैं चार साल पहले के खेलता था था मेरी लड़की पैदा रही तब जल्केश को कोई नाराजी ठीक है पूछ ली बाई अच्छी बात है पूछी है और मैं उसको असे प्रवीन इसको ना इसकी पतनी के विश्वास है यानि एक बात करने लग रहा है उसने मेरी हर एक्टिविटी का पता था तो डाई साल की तो गुडिया है और वही यह कह रहा है कि जो अभ वह उसकी मर्जी से उसके अनुमती से हुआ किसी परकार की कोई जवरदस्ती नहीं थी कि आपने बच्चा पालना है तो यानि कि प्रेसराइज कोई बात चीत होती तो वह बच्चा भी नहीं करती तो एक बात तो यह कलियर हो जाती है देखो वही जब उस लड़की ने इसक सुटी मौटी एक्टिवीटी या कमिया रपरिवार होती बैं कोई भी व्यक्ती संपूरण नहीं होता तो इस अच्छा जीवन जीना चाहता है तो उसको भी मौका देना चाहिए आगे आप कह रहेती दुने बार सब्सक्रा भी पी लेते हैं या आपकी वाइफ आपके पास दुबारा से आती है जो कमीया है स्राव पीने को छोड़ देंगे आप बिल्कुल छोड़ दूँआ जब अगर मेरी वाइप आ कि तो बोले यह कमी है कोई नहीं मैं इस सभी को ताग दूआ है मेरे को कोई जरूत नहीं है और जो यह वह बोल रहा था कि साधी से अभी जो साध जाता है अगर मैं रात को का पहली बाद तो मेरी वाइप खुद ही मना करती थी मेरे को अक रात नाइट की ड्यूटी नहीं करनी है और चलो मैं उस वाई के जो इस बाइने मेरे से मैं चोगा पूछा था आक लाक रुपया देना है तो मैं उसी बात का एक जवाब दे रहा ह है मैं बगवान नहीं हूँ अगले 24 गंटे जीतु हां दस दिन जीतु हां एक दिन आरूँ अभी मैं सारे पैसे उसको लाके देता था कोई दिक्कत नहीं है जब पैसे थे जब उसको मैं नहीं दिखे बिलकुल जब मेरे पास पैसा था तब उसको मैं नहीं दिखा अगर मै मेरे पास पैसा भी था और वो मेरे को छोड़ के चलीगी यह तो कोई कारण तभी मानते ना इस मैच का कारण अगर यह मैच खेलता और नहीं मान रहा है अच्छा प्रवीन एक और बात कर रहा है वो जैसे ताई जी को कैंसर है वो कह रहा कि यह साइद जानबुजगर के करें क गां उसका हो सब्सक्राइब करा लो यह मैं ऐस पीटल का नाम भी बता देता हूं सोनी पत्वी है नरेला भी है वोस्पिटल में जा के पूछ लो कोई धिक्त नहीं है कब से होस्पिटल वाले खुदी बता देंगे खुदा भी चेक कर आलो मैं तो इतना कर सकता हूं उसके लिए परूफ के लिए अब आदमी जाके चेक कराएगा तभी तो पता चलेगा बोलने से थोड़ी ना होता है जाके ले के जाओ मेरी मम्मी को कहते हो तो मैं वह स्टेटमेंट दे देता हूं डोक्टर की दिखा देता हूं जो टीक के लगते हैं जाके देख लो अपने आप प अगड़ाने मैं अपनी वाईप को भी है बोलते था अगर ममी तेरे को कुछ कहती है तो तुमेरे को बतादे और मैं उनको डाट दो हां यह पता है मेरी वाइब को मैं ऑनके खिलाफ सुनता यह आप अगर अगर मेरे घरवाले बोलते थे ना तो मैं उसको कुछ भी नुह भी निए वाइप को कहते थे ऱहिंत को टाट हुछा मशनियक्ट मैपने यह सबसे बड़ी बात प्रिवीन की यह है कि जोती को लेकर के बार बार एक ही बात करने लग रहे है वो आज भी सई है अपनी जंग है क्रेक्टर को लेकर के सई है और वेवार को लेकर के सई है लेकिन वो अपने प्रिवार के बहकावे में आने लग रही है उसको बाचित नहीं करने दिया जा रहा है सामने फेस टू फेस नहीं होने दिया जा रहा है ये सबसे बड़ा जो कारण अभी तक है वो माना जा रहा है बाइ लोग हैं, लोगों की अलग अलग परतिक्रिया हैं, कोई कुछ आरोप लगा रहा है, कोई कुछ फिलाल, देखो, यदि माता पिता के साथ इसका कोई अन्बन होती, तो माता पिता फिलाल उनका रोरोकर के बुराल नहीं होता, क्योंकि जितनी बारी वह मैं परिवार से म ला हूँ तो इसके माबाप के आँखों में आसू है रोने लग रही है इसकी माबाप की पिटाई करता तो इसके माबाप इसके साथ क्यों खड़े होते इसके माबाप आज इसके इससे जएदा यह दी तकलीफ किसी को है तो इसकी माबाप को है मैं जब वहां खुद जाता हू तो देखता हूं जब इसकी मा का मिन्ट में एक सेकेंड में बात कहांगे कि उसकी आखों में आशु आ जाती है बेदि उतना ये अपनी माई और बाप के साथ ये इतना ये कलट बहुभार करता तो इसकी माचे आखों में आशु नहीं आते इसके बाप की आँखों में आसू नहीं आते इससे ज़्यादा प्रियास इसका बाप कर रहा है इससे इसने कंप्लेंड दिसका बाप दो दो बार कंप्लेंड इससे साइद आपसे ज़्यादा चक्कर काटे होंगे आपके पिताने थाने के आपसे ज़्यादा आपके माबाप इस बात से कि मारे बेटे के साथ जो रहा है वो गलत होने लग रहा है तो लास्ट में क्या कहना चाहेंगे जो आपके खिलाप जो नेगिटीविटी जो विचार दा रहा है जो नेगिटीव है वो फैलाने लग रहे हैं और अंत में क्या पील करेंगे आप जोती से भी या उसक मैं तो अपनी गलती मान बता तो दी मैंने जो मेरा काम था जो मेरी वाइब को भी पता था खुल के पता था मैं किसी चुपके थोड़ी ना कर रहा था लो मेरी वाइब को पता ही नहीं था मेरी वाइब को तो चार साल पहले ही पता था जो मैंने साधी कर यह उससे पहले ही पत थाने में हमारे बयान हुए थे उसकी बरने के पहले जो पैसो से जिंदी के चल दें पैसो तो आर रंडी के पास बीकुल परिज़त थोड़ी न होती है'm, पैसो से बिल्कुल चलो चलो भाई फिलाल परवीन थे हमारे साथ और कुछ कड़वे सवालों को लेकर के जो इनके उपर आरोप किसी व्यक्ति के द्वारा लगाए गए थे उन्होंने कहा था कि मेरा नाम नहीं आना चाहिए उन्होंने फोन किया था तो उसके द्वारा जो आरोप लगातार हर वीडियो में अपना सपस्ट्रीकन देने लग रहे हैं आप भी कोमेंट बुक्स में अपनी राय रखेगा और बताईएगा कि एक माने डेड़ महिने के बेटे को छोड़ करके डाई साल की मासूम बेटी को छोड़ करके अच्छा किया या फिर बूरा किया उसक गरीबी कार्ण मानती है या फिर कोई और कार्ण मानती है उसको छोड़ना चाहिए था नहीं छोड़ना चाहिए था आपका भी सामाजिक नैतिक करतव बनता आप अपनी राय जरूर रखिएगा आपकी हर राय को पढ़ा जा रहा है आपके कोमेंट को पढ़ करके इन से परसं मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शियर करें